झारखंड में साइबर क्राइम के खिलाफ पुलिस ने अपनी कवायद शुरू कर दी है। सूबे का पहला साइबर थाना रांची में खुला है। पिछले कुछ महीनों में झारखंड साइबर अपराधियों का गढ़ बनता जा रहा है। ए टी एम फ्रॉड और सोशल साइट्स हैक करने की वारदातें भी यहां पर लगातार बढ़ रही हैं। झारखंड के डी जी पी डी के पांडे ने रांची के कचहरी चौक के पास थाने का उद्घाटन किया। दो लाख रुपए से अधिक की धोखाधड़ी के मामले का अनुसंधान इस थाने में होगा।
विधिवत इसका साइबर सेल थाने का शुरुआत हो चुकी है, इनॉग्रेशन हुआ है। तो अब न सिर्फ तकनीकी सहायता के बल्कि जो प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन अनुसंधान होता है वो पूरे राज्य भर में अगर इस तरीके की कोई शिकायत होती है, कोई पब्लिक को, नागरिक को अगर कोई समस्या आती है तो वो सिर्फ यहाँ पर साइबर सेल थाने में आकर के अपना कांड दर्ज करा सकते हैं और फिर उसकी विधिवत जांच और जो आगे की प्रक्रिया है वो पूरी की जाएगी।
पदाधिकारियों में एक है कि जानकारी साइबर केसेस को इन्वेस्टिगेशन करने की नहीं है, तो उसके लिए राउंड the year training चलाई जाएगी और एडवांस ट्रेनिंग चलवाई जाएगी। आपको अवगत होगा कि जनवरी माह के शुरू में ही सभी राज्य के सभी जिलों से पदाधिकारियों को बुला के ट्रेनिंग दी गई थी। उसी का एडवांस ट्रेनिंग अब कोलकाता की टीम आएगी, स्पेशली हमारी कोलकाता से या एन पी ए से, नेशनल पुलिस अकेडमी से, उनसे टाई अप करके ट्रेनिंग उनकी राउंड the clock हम लोग शुरू करवाएंगे। हमारा I T S भी फंक्शन हो गया है अब, इन्वेस्टिगेशन ट्रेनिंग स्कूल, तो उसी के तत्वावधान में और साइबर पुलिस स्टेशन के तत्वावधान में ये ट्रेनिंग चलाई जाएंगी।
चौबीस मार्च को होली मनाई जाएगी, लेकिन इसका रंग हर आम और खास पर अभी से ही चढ़ना शुरू हो गया है। Bihar के कला और संस्कृति मंत्री शिवचंद्र राम ने कुछ इस तरीके से फगुआ गाया।
बा हरिहर नाथ होली खेले रंग जीरा, बाबा हरिहर नाथ, बाबा हरिहर नाथ होली खेले सोनपुर में, बाबा हरिहर नाथ।
झारखंड के डी जी पी डी के पांडे ने लोगों से अपनी आपसी सद्भाव के साथ होली का त्यौहार मनाने की अपील की। डी जी पी ने कहा कि होली और आने वाले अन्य त्योहारों को लेकर पूरे राज्य में सुरक्षा के खास इंतजाम किए जाएंगे।
आने वाले पर्व हैं हमारे पास, सरहुल है, होली है और अब त्योहारों का महीना फिर धीरे धीरे शुरू होगा। इसमें सभी लोगों को मिलकर, सभी लोगों को मिलजुल कर एक विधि व्यवस्था की जो अच्छी परंपरा रही है उसको स्थापित करने में सबका सहयोग चाहिए। पुलिस तत्पर है सुरक्षा के लिए, पुलिस तत्पर है विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए। असामाजिक तत्वों के खिलाफ हम पूरी कार्रवाई करेंगे।
होली में अब बस तीन दिन ही बचे हैं। ऐसे में हर जगह होली का सुरूर लोगों पर छाने लगा है। आम से लेकर खास होली के रंग में रंगते नजर आ रहे हैं। छपरा में आयोजित होली मिलन कार्यक्रम में लोगों ने फगुआ गीतों का भरपूर मजा लिया। कार्यक्रम में बी जे पी के विधान पार्षद सच्चिदानंद राय ने भी जमकर होली खेली और फगुआ गीत गाकर लोगों का मनोरंजन किया।
आगे सुनी, उपमा देखी, अलंकार जामुन जैसन रंग पिया के ऊपर लाल लिबास। जामुन।
patna में राष्ट्रीय महिला ब्रिगेड की ओर से होली मिलन समारोह का आयोजन किया गया। इस मौके पर ब्रिगेड की महिलाओं ने एक दूसरे को अबीर गुलाल लगाया।
तो बरसों से मनाया जा रहा है, युगों युगों से मनाया जा रहा है, लेकिन इस बार की महिला होली महिलाओं के लिए बहुत ही खास है, क्योंकि जिस तरह महिलाएं आंदोलन कर रही थी शराब के लिए, और इसमें अगर महिलाओं को सफलता मिली है तो सबसे पहले तो नीतीश कुमार जी, लालू जी दोनों को बधाई कि उन्होंने ये मौका लाया है कि महिलाएं इस तरह धूमधाम से होली मना करके अपनी खुशी का इजहार कर रही है और आने वाले समय में बुराई पे अच्छाई की जीत होगी।
होली में कपड़ों की खरीदारी जरूरी है और अगर फैशन के मुताबिक कपड़े मिल जाएं तो फिर त्योहार का मजा दोगुना हो जाता है। होली के बाजार में इन दिनों कपड़ों के फैशन में शामिल हो गया है पीएम मोदी के स्टाइल वाला जैकेट और कुर्ता। हालांकि होली में कुर्ता पहनने की परंपरा पुरानी है, लेकिन मोदी जैकेट और कुर्ता बाजार में खूब नजर आ रहा है और इसके खरीदार भी बाजार में खूब आ रहे हैं।
कितना डिस्काउंट है? मोदी कुर्ता और मोदी बंडी ज़्यादा चलता है, इसलिए होली में कुर्ता और बंडी के लिए आए हैं, होली के लिए।
आ, होली के हिसाब से काफ़ी अच्छी सेल है। यहाँ मोदी कुर्ता और मोदी जी की स्टाइल के बनने वाले बंडी, इनकी डिमांड काफ़ी अच्छी है और खादी के कुर्ते की कीमत कम होने के कारण इसकी सेल काफ़ी अच्छी है, सभी लोग बजट में आ जाती है।
सहरसा में आयोजित दो दिवसीय कोसी महोत्सव संपन्न हो गया। महोत्सव के समापन समारोह में मशहूर सूफी गायक।